मैं हूं राजन प्रसाद, स्वागत है आप सभी का technicalsirji YouTube channel में। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यदि आपका कोई व्हाट्सएप अकाउंट या WhatsApp business account block हो गया तो आप उसे कम से कम समय में कैसे अनब्लॉक कीजिएगा। तो इस प्रोसेस को मैं स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट कंप्लीट देखिएगा। इससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह के वीडियो आप लोग के लिए लाते रहता हूँ। तो मैं आ गया हूँ अपने मोबाइल के स्क्रीन पे। तो मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ कि आपका जो व्हाट्सएप अकाउंट है या WhatsApp business account है वो क्यों ब्लॉक होता है। तो आप यदि अपने व्हाट्सएप अकाउंट पे यदि कोई गलत एक्टिविटी करते हैं या बहुत सारे ग्रुप में ऐड रहते हैं तो इस तरह आपका जो व्हाट्सएप अकाउंट है वो ब्लॉक कर दिया जाता है। यदि आपका first time WhatsApp account block होता है तो आपका दो से तीन दिन में खुल जाता है, ठीक है। लेकिन आपका यदि सेकेंड टाइम ब्लॉक होता है, मैक्सिमम वन वीक का इंतज़ार करना होगा तभी आपका व्हाट्सएप अकाउंट खुलेगा। और यदि आपका तीसरे बार यदि कोई व्हाट्सएप अकाउंट ब्लॉक हो जाता है तो आपको मिनिमम वन से मतलब एक महीना से लेके दो महीना तक का इंतज़ार करना पड़ेगा, तभी आपका व्हाट्सएप अकाउंट अनब्लॉक होगा। मेरा व्हाट्सएप अकाउंट करीबन तीन बार ब्लॉक हो चुका है और वो अभी अनब्लॉक भी हो गया है, ठीक है, तभी मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो आपको करना क्या होगा, आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिल जाएगा। उस लिंक पे आप जैसे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुलेगा। खुलने के बाद देखिए यहाँ पे कॉपी टेक्स्ट जो लिखा हुआ है, आपको यहाँ पे नीचे का जो भी पिंक कलर का टेक्स्ट है उसको आप कॉपी कर लीजिएगा, ठीक है। कॉपी करने के बाद आपको अपना व्हाट्सएप में चले जाना है, ठीक है। तो व्हाट्सएप में जाने के बाद देखिए अब मेरा यहाँ पे नंबर दिया हुआ है, ठीक है। मैं जैसे नेक्स्ट पे करूँगा तो यहाँ पे मुझे शो करेगा कि ये व्हाट्सएप अकाउंट बैंड है, ठीक है, मतलब ब्लॉक कर दिया गया है। तो मैं इसको बस स्क्रीनशॉट एक ले लेता हूँ। लेने के बाद यहाँ सपोर्ट पे क्लिक करना है आपको। सपोर्ट पे क्लिक करने के बाद आपको जो टेक्स्ट कॉपी किए थे उसको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद ध्यान रहेगा आपको अपना यहाँ पे नंबर चेंज कर लेना है। जो नंबर बैंड हुआ है वही नंबर आप यहाँ पे लिखिएगा, ठीक है। लिखने के बाद आपको यहाँ पे जो अभी स्क्रीनशॉट लिए हैं उसको अटैच कर दीजिएगा। तो मैं यहाँ पे जो स्क्रीनशॉट लिया था उसको अटैच करता हूँ। करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा, ठीक है। नेक्स्ट पे जैसे क्लिक कीजिएगा तो नीचे में देखिए लिखा है this does not answer my question. तो बस यहाँ पे आप जैसे क्लिक कीजिएगा और आपको यहाँ पे मेल का सिलेक्शन कर लेना है, जीमेल का। तो आप जीमेल का सिलेक्शन जैसे कीजिएगा तो आपके सामने आप, आपका जीमेल खुल जाएगा और आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुलेगा। तो ये सारा स्टेप यदि आप फॉलो कर लिए होंगे तो आपको सिंपली यहाँ पे सेंड वाले पे क्लिक करके इस चीज़ को सेंड कर देना है व्हाट्सएप टीम के पास। तो आपको यहाँ पे करीबन 24 या 48 आवर्स के भीतर ही आपको एक मेल का रिप्लाई मिलेगा। आप उस रिप्लाई को गूगल ट्रांसलेट के थ्रू ट्रांसलेट कर लीजिएगा यदि आपको इंग्लिश नहीं आती है तो, और यदि आती है तो कोई बात ही नहीं है, तो आप उसे पढ़ के बहुत ही ईजी तरीके से रिप्लाई कीजिएगा। यदि आप रिप्लाई नहीं भी कर पाते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप मेल करके यदि छोड़ भी देंगे तो आपका जो प्रॉब्लम होगा, प्रॉब्लम के अनुसार आपका जो अकाउंट ब्लॉक किया हो किए गए होंगे उस अकाउंट को उसके समय के अनुसार अनब्लॉक कर दिया जाएगा। मैंने उस मेल का रिप्लाई तीन बार किया था, ठीक है, लेकिन तीनों बार करने का कोई भी रिस्पॉन्स नहीं मिला था, जबकि मेरा अकाउंट तीन बार ब्लॉक हुआ था। तो मैंने उस व्हाट्सएप अकाउंट को छोड़ दिया था। दो महीने बाद मैंने देखा उसे ओपन करके तो मेरा व्हाट्सएप अकाउंट खुल गया था। लेकिन आपको मेल करना बहुत ही ज़रूरी है, यदि आप मेल नहीं करेंगे तो आपका व्हाट्सएप अकाउंट कभी नहीं खुलेगा। तो आशा है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह के वीडियो आप लोग के लिए लाते रहता हूँ।